Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपना चैनल Capt.Satabdi Chatterjee में आप सबका और एक बार स्वागत करती हूँ। अभी तक जिस किसी ने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि अभी तो सब्सक्राइब करना ही पड़ेगा अगर आप अपना करियर को Aviation Industry में बनाना चाहते हैं। ये जो टाइम है, इस टाइम में आपको पता है कि कई एयरलाइंसेस, कई एविएशन कंपनीज, कई ऑपरेटर्स उन लोगों ने रिक्रूट कर रहे हैं। अगर आप Aviation Industry में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर आपको पता ही नहीं है कि Aviation Industry में कैसे करियर बना, बना सकते हैं after your tenth, after your twelfth, after your graduation, तो डेफिनेटली इस चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस चैनल में रेगुलरली इसी सब्जेक्ट के ऊपर वीडियोस मैं बनाती हूँ। एट द सेम टाइम अभी का जो सबसे बड़ा अट्रैक्शन है कि आज से कमिंग सेवन डेज तक मैं आपके लिए एक स्पेशल प्रोग्राम ला रही हूँ, जहाँ से सेवन डेज एक पर्टिकुलर, आ, एक मॉड्यूल के अंदर हम आपको कुछ ब्रश अप करने का तरीका बताएँगे खुद को एंड खुद का पर्सनालिटी को, ताकि आप Aviation Industry का जो भी वैकेंसीज आ रहा है as per your qualification, as per your eligibility, आप उसको ग्रैब कर पाए। तो चलिए सबसे पहले, सबसे पहले कोई भी इंटरव्यू फेस करने से पहले जो चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है वो है कॉन्फिडेंस। मैं आपसे पूछती हूँ कि आप कॉन्फिडेंट हैं क्या? अगर अभी आपको एक एविएशन कोई भी एक इंटरव्यू या फिर, अ, अगर आपको हम बैठा देंगे, क्या आप अपना हंड्रेड परसेंट वहाँ पे दे के उस इंटरव्यू को विन कर सकते हैं? इफ़ येस तो कोई बात नहीं, मुझे नहीं लगता ये वीडियो आपके लिए है। अगर नहीं है तो डेफिनेटली ये वीडियोस एंड आने वाला और जो छः दिन का वीडियो है, आई मीन सात दिन का प्रोग्राम है, ये डेफिनेटली आपको हेल्प करेगा आपका पर्सनालिटी को डेवलप करने के करने के लिए, आपका, आपको पता चलने के लिए कि इंटरव्यू में किस टाइप का क्वेश्चंस पूछेंगे या फिर क्या-क्या चीज़ के ऊपर आपको ध्यान रखना पड़ेगा जब आप इंटरव्यू में जाएँगे। देखिए, हम लोग सब सक्सेस पाना चाहते हैं जीवन में, बट आपको पता है सक्सेस कहाँ है? Success is in your thoughts. अगर आपको ये लगता है आप कर पाएँगे तो आप डेफिनेटली कर पाएँगे। अगर आपको ये लगता है कि मैं नहीं कर पाऊँगा, मेरे, मेरे से भी तो बहुत अच्छे कैंडिडेट्स वहाँ पर है, वो लोग विन कर लेंगे इंटरव्यू, तो सच में आप नहीं कर पाएँगे। तो इसीलिए एक पॉजिटिव सोच के साथ इस प्रोग्राम को शुरू करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जस्ट आस्क योरसेल्फ कि yes, I am confident enough to face any kind of interview and going to start a good career for me. सबसे पहले जो चीज़ आपको मैं बताऊंगी इस प्रोग्राम के थ्रू, मैं आपको बता रही हूँ कि कैसे इस प्रोग्राम को हम लोग आगे बढ़ाएंगे। सबसे पहले आपका जो ग्रूमिंग हम करना चाहेंगे इंटरनली, सो हर वीडियोस में कुछ ऐसे बात रहेगा जो आपको इंटरनली ग्रूम कर सके, बिकॉज ग्रूमिंग खाली आप अच्छा कपड़ा पहन लेंगे या फिर अच्छा कोई ड्रेसअप कर लेंगे इंटरव्यू के लिए तो ही इनफ नहीं है। अगर आपके इंटरनल ग्रूमिंग नहीं है तो वो सारा चीज़ पहन के भी आप खुद को तैयार नहीं कर पाएंगे for the particular kind of interview actually what the aviation industry demands from you.
तो इसीलिए सबसे पहले आपके अंदर एक चीज़ को डेवलप करना चाहिए, yes I am the best, I can do everything. तो इसके लिए एक छोटा सा एक्सरसाइज आपको हर दिन करना पड़ेगा। आपके सामने बेसिकली अगर ये सोने से रात को, रात को सोने से पहले करेंगे तो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होगा, because it will, it will control your unconscious mind and gradually अंदर से आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस आएगा। एक छोटा सा मिरर आप सामने लीजिए और उस मिरर में जिनको आप देख पा रहे हैं, यानी कि आप उनके आंखों में आंखें डाल के आई कांटेक्ट में तीन सेंटेंस बोलिए। I am confident, I am beautiful and I will I will be the winner. तो ये जो चीज़ है, मतलब ये जो सारी चीज़ है, क्योंकि लोग समझते हैं कि मुझसे ज़्यादा दूसरे सामने वाला को ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है देखने में, या फिर मुझसे ज़्यादा कॉन्फिडेंस सामने वाला है, या फिर वो विन कर लेंगे। तो सबसे पहले ये जो थॉट है इसको आपके दिमाग से हटाना है, तो ही आप सक्सेस का जो सीड है वो आप बुन पाएंगे। आप अपना, अपना जो, जो पर्सनालिटी है, आपके अंदर जो पोटेंशियल है उसको आप ब्लूम कर पाएंगे। तो सबसे पहले ग्रेजुअली इसका एक हैबिट डालिए। एट द सेम टाइम जो चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो ये है कि आपको पता होना चाहिए कि क्या-क्या चीज़ आपको वहाँ पे पूछा जा सकता है। जो जो चीज़ आपको पूछेंगे, जिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस आपको पूछा जाएगा, उसको एक प्रॉपर प्रैक्टिस के थ्रू ही आपको इंटरव्यू में फेस करने से सबसे ज़्यादा बेनिफिट आपको मिलेगा। देखिए, अगर आपसे, आपसे ये लोग पूछते हैं कि इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, तो आपको एक अच्छा इंट्रोडक्शन बना के तो फिर वहाँ पे जाना पड़ेगा और उसको प्रैक्टिस करके, क्योंकि अगर आप सोचेंगे हम वहाँ पे जाके अपना इंट्रोडक्शन खुद देंगे तो वो आउटपुट नहीं आएगा जो एक प्रैक्टिस के थ्रू आप गेन कर सकते हैं। इंटरव्यू में क्या-क्या सवाल पूछेगा इसका तो डेफिनेटली हम आपको बता देंगे क्या-क्या सवाल पूछा जाता है जनरली। उसके साथ-साथ आप कैसे ड्रेसअप करके वहाँ पर जाएंगे, या फिर आपको कुछ चीज़ हम ऐसे बताएंगे कि जहाँ आप अपना सीवी फॉरवर्ड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई लिंक है या फिर कोई वैकेंसीज अभी आया हुआ है जो चल रहा है, वैसा कुछ लिंक भी हम आपको देंगे। एट द सेम टाइम हम आपको उसी के विषय में भी बोलेंगे जो हमारे बच्चों को हम देते हैं। लाइक होराइजन के स्टूडेंट्स, होराइजन एक कुछ कंपनीज के साथ उनका एक्सक्लूस-, एक्सक्लूसिव पार्टनरशिप के वजह से जो फैसिलिटीज़ हमारे स्टूडेंट्स को मिलता है फॉर द Aviation Industry, उसके बारे में भी आप बता, हम बताएंगे। बट, uh, वहाँ पे हम इसलिए नहीं भेज पाएंगे because this facilities exclusive for our students. तो इसीलिए बट हम आपको आइडिया दे देंगे कि किस टाइप का वैकेंसीज में या किस टाइप का करियर में आप अपना, अपना करियर शुरू कर सकते हैं, किस टाइप के प्रोफाइल में आप अपना जॉब शुरू कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको आज का जो एपिसोड है इसलिए शुरू करती हूँ क्वालिफिकेशन के हिसाब से। देखिए कौन-कौन ये, ये सब पोस्ट को अवेल कर सकता है।
इसमें आपको मैं बताऊंगी कि ज़ीरो क्वालिफिकेशन से, मान लीजिए जिसको कोई क्वालिफिकेशन है ही नहीं, फोर्थ पास है, थर्ड क्लास थ्री पास है या फिर नाइन्थ पास है, यहाँ से टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन, ये सारे क्वालिफिकेशंस के लिए Aviation Industry में वैकेंसीज है। इवन अपने आईटीआई किए हुए हो इलेक्ट्रिकल में तो भी आपके लिए बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर है। तो सबसे पहले मैं जो चीज़ आपको, ये जो सारे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन तो एक साइड पे है जो आपने अचीव कर लिया है, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते, बट जो आपको आप अभी भी अचीव कर सकते हैं उसके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है, मान लीजिए from twelve base and graduations के लिए that would be the English communication. तो आप थोड़ा सा अपना इंग्लिश कम्युनिकेशन को भी अच्छे से रेडी करिए, क्योंकि वहाँ पे देखिए क्वेश्चन आंसर तो मैं आपको तैयार करवा ही दूंगी, जनरली उस क्वेश्चन से बाहर जनरली नहीं पूछते, बट अगर आप सी एस ए लेवल के लिए जाएंगे या फिर आ, कुछ इस टाइप के पोस्ट के लिए जाएंगे तो definitely they can give you the group discussions, जहाँ पे आपको बताना पड़ेगा, खुद, मतलब खुद अपने से इंग्लिश बोलना पड़ेगा, एंड उसके साथ साथ they can ask you some questions जो आपको तुरंत वहाँ पे जवाब देना पड़ेगा उसी सेंटेंस को तैयार करके। तो इसीलिए इंग्लिश कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत सारे, बहुत सारे यूट्यूब में चैनल्स है जो इंग्लिश सिखाता है, आप उसमें जा सकते हैं, बहुत सारी किताबें हैं, बहुत तरीका है। बट मैं आपको ये सजेस्ट करूंगी कि आप जो भी जैसे भी इंग्लिश कम्युनिकेशन को रेडी कर रहे हैं, just try for Indian English. मतलब अगर आप टीवी भी सुन रहे हैं तो जो वही इंग्लिश न्यूज़ सुनिए जो इंडियन चैनल्स है। अगर आप बीबीसी में चले जाएंगे तो first it would be very difficult, उन लोगों का एक्सेंट दूसरा है, तो ये सब पकड़ने में आपको टाइम लगेगा। एकदम फ्रेश लेवल से आप अगर करना चाहते हैं या फिर आपका इंग्लिश बहुत अच्छा नहीं है, so in that case you go for the जो चीज़ है हमारे जैसे जी न्यूज़ हो गया या फिर एबीपी न्यूज़ हो गया, जिसका ये इंग्लिश चैनल्स है, इस टाइप के जो चैनल्स, इस यहाँ से आप अपना चीज़ को शुरू करिए। यहाँ से आप अपना जो न्यूज़ है उसको सुनते रहिए, तो कान में जितना जाएगा वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। इसके बाद जो चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है एक मेंटालिटी काम करने का, कि हाँ, क्योंकि Aviation Industry एक ऐसा इंडस्ट्री में इंडस्ट्री है जहाँ पे अगर आप इस मेंटालिटी को लेके आएंगे कि ये काम छोटा है, ये काम बड़ा है, तो इस इंडस्ट्री में आप टिक नहीं पाएंगे। जॉब मिलने के बाद भी आप टिक नहीं पाएंगे, आपको अच्छा नहीं लगेगा। तो इन that case एक सबसे पहले एक हॉस्पिटैलिटी मेंटालिटी, मतलब ये जो है ना हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री है, जैसे आपके घर में कोई गेस्ट आते हैं तो आप क्या करते हैं, अगर आप सोचेंगे कि भाई नहीं मैं उनको पानी नहीं दूंगी या फिर मैं आपको पानी नहीं दूंगा, मेरा आ, कोई सर्वेंट आएगा तो उनको पानी देगा क्योंकि उनको उसी के लिए रखा गया है, तो आपका हॉस्पिटैलिटी इसका मतलब अच्छा नहीं है। जब आप गेस्ट घर में आता है तो हम लोग खुद उनका खातिरदारी करते हैं, जैसे वैसे ही हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में जब गेस्ट वहाँ पर आएंगे आपके ऑफिस में, वैसे ही आपको ये काम छोटा है, ये काम मेरा नहीं है, ये काम उसका है, ये सोच के अगर आप इस सोच में उलझते रहेंगे तो आप कभी भी इस इंडस्ट्री में अपना करियर को आगे नहीं बढ़ा पाएंगे।
देखिए, ये जो वीडियोस मैं बना रही हूँ, अगर आप इस वीडियो से कुछ सीख सकते हैं तो बहुत कुछ सीख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं सीखना, बट अगर आपको ये लगता है कि आ, नहीं मैं जैसा हूँ वैसा ही रहूँगा, मैं खुद को आ, नहीं चेंज करूँगा, सो डेफिनेटली शायद मैं भी आपको चेंज नहीं कर सकती। बट मुझे लगता है कि मेरे व्यूअर्स जितने भी हैं, क्योंकि हम लोग टेन थाउजेंड के ऊपर का फैमिली है, तो इसीलिए मुझे लगता है कि जो चीज़ मैं आपको बोलूँगी, मैं अपना इतने साल के एक्सपीरियंस से बोल रही हूँ, ट्वेंटी थ्री ईयर्स के experience in training and placement in aviation, तो इसमें आप ज़रूर अगर फॉलो करेंगे तो आपका जो सक्सेस है वो आपको पास आने में बहुत टाइम नहीं लगता, because time takes an very important part in our life. अगर हम कोई भी एक नौकरी के लिए, तैयारी के लिए दो साल बिता दें तो it will not work. आपको जल्द से जल्द जो वैकेंसीज आ रहे हैं, because all this are the need based jobs, तो जब इनका ज़रूरत है तब उनका बहुत ज़्यादा वैकेंसीज आता है, तो उसी टाइम को ही ग्रैब करना ही सही माने में एक इंटेलिजेंस, मतलब कोई भी इंटेलिजेंट यही करते हैं कि भाई मैं तैयार रखूँ खुद को, जब भी आएगा मैं उसमें आ जाऊँगी। तो चलिए मैं चीज़ आपको एक बताऊँ, और एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मैं कुछ कभी भी वीडियोस बनाती हूँ, मैं अपना ईमेल आईडी दे देती हूँ C A P T dot S A T A B D I at Gmail dot com. आप यकीन रखिए कि सारी सारे जो मेल्स मेरे पास आता है मेरे ऑफिस से, उनको कॉल किया जाता है। बट कई बार आप लोग बताते हैं कि हमें कॉल नहीं आया, but in that case we are helpless, because हम लोग आपको तीन से चार बार ही कॉल करेंगे, उससे ज़्यादा, क्योंकि बहुत सारे नंबर्स आते हैं, सबको कॉल करना पड़ता है। अगर आप नहीं उठाते हैं कॉल तो in that case we are helpless, we can not help you. और जो लोग उठाते हैं, एंड कई मैंने आपको वीडियोस दिखाया है कि बहुत सारी यूट्यूब, मतलब YouTube subscribers, they became our students and now they are successfully working. Last community में भी मैंने एक पोस्ट डाला था मेरे एक स्टूडेंट के साथ, उसके फैमिली के साथ, he was also my YouTube YouTube subscriber and बाद में वो मेरे स्टूडेंट बने। तो ऐसे बहुत सारे सक्सेस स्टोरी हमारे पास है जहाँ से आप यूट्यूब के थ्रू मेरे पास आए, बट उसके बाद अपना करियर Aviation Industry में बना पाए। तो इसीलिए ये जो वीडियोस मैं आगे लेके आ रही हूँ, इसको आप अच्छे तरह से देखिए, क्योंकि इसमें मैं कुछ होमवर्क भी आपको दूंगी करने के लिए जो आप करेंगे। एंड जब भी ये वीडियोस देखने के लिए बैठेंगे तो एक नोटबुक एंड एक पेन ज़रूर लेके बैठिएगा, क्योंकि कुछ पॉइंट्स मैं आपको ऐसे बताऊंगी मे बी बाद में आप भूल सकते हैं। अगर आप भूल जाएंगे तो ये जो प्रोग्राम्स है इसको दोबारा देखिएगा, क्योंकि ये it is not a vlog channel, you know, because ये एक ऐसा चीज़ है जो आप जितने सुनेंगे उत-, उतना आपको याद रहेगा। मतलब it is a, it is a practical training oriented channel. Like आपको हम लोग प्रैक्टिकली तैयार करना चाहते हैं Aviation Industry के लिए। सो इसीलिए ये जो वीडियोस है ये एक बार देखने का नहीं है, जितने बार आप देखेंगे आपके दिमाग में ये सारे चीज़ आ जाएगा, भाई हमें कैसे क्या करना पड़ेगा या फिर नेक्स्ट स्टेप हमें क्या लेना पड़ेगा।
सबसे पहले आज के लिए मैं जो बता रही हूँ आपको कि अगर एक चीज़ है कि अगर आपको ज़ीरो क्वालिफिकेशन है या फिर टेंथ क्वालिफिकेशन है या फिर ट्वेल्थ क्वालिफिकेशन है या फिर ग्रेजुएट्स है, सबके लिए अलग अलग चीज़ें हैं। मैं आपके नेक्स्ट वीडियो में जो कल आएगा मैं आपको बताऊंगी कि आप एट पास करके भी क्या कोर्स, क्या पोस्ट पे एविएशन में आना आप सकते हैं, या फिर टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन में क्या क्या पोस्ट अभी अवेलेबल है जहाँ पे आप अपना करियर शुरू कर सकते हैं इंटरव्यू के थ्रू। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। मैं फिर आ रही हूँ कल बहुत इंफॉर्मेशंस लेके, एट द सेम टाइम कुछ वैकेंसीज का खबर लेके जहाँ पे आप अप्लाई कर पाएंगे खुद को। एंड आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, कमेंट भी करिएगा। तो चलिए मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।